जय हिंद दोस्तों। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं सैनिक स्कूल और एयरफोर्स स्कूल से आ रही वैकेंसीज़ के बारे में, जिसमें दो सैनिक स्कूल से वैकेंसी आ रही है और एक एयरफोर्स स्कूल में टीचर्स रिक्रूटमेंट है, जहां पर फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं जिनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है और सभी स्टेट्स के कैंडिडेट्स इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो क्या कुछ जानकारी इसके बारे में देखेंगे। कुछ परमानेंट पोस्ट है, कुछ कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट है आपको, और पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी हर तरीके के पोस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो अच्छी वैकेंसी है और इसी तरह से रेगुलर बेसिस पे आपको हमारे चैनल पे टीचिंग और नॉन टीचिंग वैकेंसीज देखने को मिलेगी गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर की। तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेंगे, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर इन सभी वैकेंसीज की पीडीएफ आपको मिल जाती है और, और भी कुछ वैकेंसीज आती हैं जिनकी वीडियोस आपको नहीं मिल पाती है, तो वो सारी वैकेंसीज भी छोटी मोटी वहाँ पर पोस्ट कर दी जाती हैं, तो आप उसे ज्वाइन कर लेंगे। चलिए देख लेते हैं एक बार क्या कुछ डिटेल्स है इसके बारे में। देखिए, पहली वैकेंसी आपकी सैनिक स्कूल ईस्ट सियांग, ठीक है, ये वैकेंसी आ रही है आपके अरुणाचल प्रदेश से, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे आप काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। Advertisement for the regular post through direct recruitment, ठीक है। तो यहाँ पर ये आप देखेंगे रेगुलर पोस्ट पे वैकेंसी है और यहाँ पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के थ्रू आपकी ज्वाइनिंग होनी है, जिसमें देखेंगे वैकेंसी पीजीटी मैथमेटिक्स में एक वैकेंसी है और ये रेगुलर पोस्ट है एक वैकेंसी और यूआर कैटेगरी में है, यानी सभी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, अनरिजर्व कैटेगरी में है। उसके बाद पीजीटी फिजिक्स की वैकेंसी है और ये भी रेगुलर पोस्ट है और इसमें भी एक वैकेंसी है और ये भी यूआर कैटेगरी में है, ठीक है। नर्सिंग असिस्टेंट मेल रेगुलर ये भी वैकेंसी है और ये भी यूआर कैटेगरी के लिए ही है। स्केल ऑफ पे की बात करें तो पीजीटी जो रेगुलर पोस्ट है उसमें पे लेवल एट की आपको सैलरी यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी और सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग पे लेवल एट की सैलरी आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी, जिसमें आपकी बेसिक पे सैंतालीस हज़ार छः सौ रहेगी इनिशियली और इसके ऊपर आपको अलाउंसेस वगैरह ऐड होंगे, तो आपकी अच्छी खासी सैलरी यहाँ पर सत्तर अस्सी हज़ार सैलरी पर मंथ आपको देखने को मिलेगी। अच्छी वैकेंसी। अलाउंसेस की बात करें तो इसके ऊपर में डीएनएस अलाउंस आपको मिलेगा, ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलेगा, फिक्स मेडिकल अलाउंस मिलेगा, ठीक है। पर्क्स की बात करें तो एनपीएस के अकॉर्डिंग आपको न्यू पेंशन स्कीम के अकॉर्डिंग वो एनपीएस भी कटेगा, आपका फ्री मेस मिलेगा, रेंट फ्री रेसिडेंशियल अकोमोडेशन यानी रहने की सुविधा भी स्कूल कैंपस में प्रोवाइड की जाएगी और subsidise schooling for two eldest surviving children from class six to twelfth, तो ये भी आपको सुविधा है यहाँ पर। क्लासिफिकेशन की बात करें तो जो पीजीटी टीचर्स होते हैं group B non gazetted non ministerial post होते हैं और नर्सिंग असिस्टेंट का जो पोस्ट है वो ग्रुप सी में आता है, नॉन गजेटेड मिनिस्ट्रियल, ठीक है। और एज लिमिट की बात कर लेते हैं तो पीजीटी के लिए फोर्टी ईयर्स रखा गया है ग्यारह सितंबर दो हज़ार चौबीस तक। आपकी उम्र चालीस साल से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो इसका ध्यान में रखेंगे आप। और इसके बाद नीचे आते हैं एजुकेशनल एंड अदर क्वालिफिकेशन के बारे में, तो एटलीस्ट आपके पास सेकंड क्लास मास्टर्स डिग्री हो in the concern subject from recognise university. तो सेकंड क्लास आपके पास मास्टर्स हो यानी एमएससी हो फिजिक्स में या फिर मैथ्स में, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बीएड किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होना ज़रूरी है और at least two years post BEd teaching experience in the subject concern, ठीक है। तो दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस हो किसी भी स्कूल में पढ़ाने का, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। सीटेट और एस्टेट यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है, डिजायरेबल है, तो अगर आपके सीट पास सीटेट नहीं है तो भी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आते हैं Educational and other qualification for यहाँ पर नर्स आपको मेंशन किया गया है, तो इसको भी एक बार आप देख लेंगे। आ, उसके बाद यहाँ पर कैसे अप्लाई करना है इसके लिए आपको यहाँ पर मेंशन किया गया है, तो इसको आप एक बार रीड कर लेंगे। काफ़ी बड़ा सा पैराग्राफ है ये, ठीक है। और इसके अंदर में ये स्कूल के बारे में जानकारी दी गई है कि क्या है स्कूल और इसके बारे में जो भी डिटेल्स है वो आपको यहाँ पर मेंशन किया गया है। ये एक रेसिडेंशियल स्कूल है, फुल टाइम रेसिडेंशियल स्कूल, लेकिन यहाँ पर टीचर्स की जो रिक्वायरमेंट है अभी जो निकली है ये परमानेंट बेसिस पे टीचर्स की रिक्रूटमेंट निकली है, ठीक है। और ये the PGT and nursing assistant regular male are transferable and carries all India liability, ठीक है। तो ऑल इंडिया में आपकी ट्रांसफर्स भी हो सकते हैं। अभी ये वैकेंसी भले ही यहाँ पर निकली है अरुणाचल प्रदेश में, लेकिन ये ट्रांसफर्स भी हो सकते हैं। तो आपको देखते हैं कैसे अप्लाई करना है। तो देखिए, on scrutiny of application and the date and time of written examination, demonstration और interview result etcetera will be uploaded on the school website. तो सारी चीज़ें ट्रांसपेरेंट होंगी। स्कूल की वेबसाइट पे आपको एग्जाम के बारे में जानकारी, डेमो क्लास कब होंगे और इंटरव्यू वगैरह कब होगा, इस सभी के बारे में आपको स्कूल की वेबसाइट पर अपडेट देखने को मिलेगा। कॉल लेटर और any other kind of communication will not be intimated by any other means, ठीक है। तो इसको आप ध्यान में रखेंगे। The school reserves to right, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो ये वैकेंसी है। और उसके बाद देखिए, ठीक है, तो ये इस पूरे पीडीएफ को आप एक बार रीड कर लेंगे, ठीक है। यहाँ से आपकी वैकेंसी आ रही है। लास्ट डेट की बात करते हैं अप्लाई करने की। देखिए, the last date closing date for receipt of applications as per prescribed given format along with all requisite self attested testimonials and recruitment fee payment voucher through speed post is eleventh of September, ठीक है। ग्यारह सितंबर लास्ट डेट अप्लाई करने की। स्कूल पोस्टल एड्रेस आपको बाई पोस्ट अप्लाई करना है, ठीक है ना। क्या करना है आपको, बाई पोस्ट अप्लाई करना है, यानी थ्रू कुरियर आपको सेंड करना होगा। ये लोकेशन आप देख लें, यही एड्रेस पे आपको सेंड करना है। इस एनवेलप के ऊपर में आप ये एड्रेस मेंशन करेंगे, ठीक है। और इसके में देखिए स्पीड पोस्ट में एनवेलप के ऊपर में आप क्लियरली लिखेंगे application for the post of जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। The process of recruitment will tentatively commence from first of October, एक अक्टूबर दो हज़ार चौबीस से आपके कमेंस हो जाएंगे और एक नवंबर को आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। और इसके बाद देखिए, and the selected candidates have to join duty on before first of November, ठीक है ना। तो यहाँ पर मेंशन किया गया है। सिलेक्शन प्रोसेस आपका वही रहेगा, रिटन एग्जामिनेशन, डेमो इंटरव्यू, ठीक है ना, इस तरीके से। और बाकी चीज़ें आपको यहाँ पर मेंशन की गई है। तो आप बाई पोस्ट इसके लिए अप्लाई कर दें। एप्लीकेशन फॉर्म भी अभी हम देख लेते हैं कैसा एप्लीकेशन फॉर्म है, ये सब आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है। आ, एक बार देख लेते हैं। तो ये देखिए एप्लीकेशन फॉर्म का पीडीएफ है, ये मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा दूंगा। बाकी आप चाहें तो खुद से भी डाउनलोड कर सकते हैं, स्कूल की वेबसाइट पे आपको ये मिल जाएगा। इसको फिल करना है आपको और बाकी जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं सभी चीज़ों को अटेस्ट करते हुए एक एनवेलप के अंदर डाल देंगे और उस एनवेलप के ऊपर में किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वो सारी चीज़ें मेंशन करते हुए आप सेंड कर सकते हैं, ठीक है, दिए गए एड्रेस पे जो कि अभी हमने देखा था, ठीक है। तो ये वैकेंसी आपकी आ रही थी। नेक्स्ट वैकेंसी देखते हैं।
अगली वैकेंसी देखिए, सैनिक स्कूल रेवाड़ी से वैकेंसी आ रही है। ये आपकी हरियाणा से वैकेंसी है और यहाँ पर कॉन्ट्रेक्चुअल स्टाफ की वैकेंसी है, लेकिन सैलरी यहाँ पर काफ़ी अच्छी है। पहला पोस्ट आप देखेंगे जो कि टीचिंग पोस्ट नहीं है, मेडिकल ऑफिसर का वैकेंसी है। एक ही पोस्ट है यूआर कैटेगरी में, seventy nine thousand six fifty यानी अस्सी हज़ार पर मंथ सैलरी है। अठारह से पचास साल आपकी एज लिमिट रखी गई है। उसके बाद देखिए पीजीटी बायोलॉजी की एक वैकेंसी है जो ओबीसी कैटेगरी के लिए रिजर्व्ड है और यहाँ पर आप seventy one thousand four hundred rupees आपकी सैलरी पर मंथ इनिशियली आएगी। इक्कीस से चालीस साल आपकी एज लिमिट रखी गई है और टू इयर्स का आपके पास post graduate course from regional college of education N C E R T in concern subject with at least fifty percent marks, यानी तो मास्टर्स हो विद बी एड, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी काउंसलर की एक वैकेंसी है, सड़सठ हज़ार तीन सौ पचास रुपये सैलरी मिलेगी, इक्कीस से पैंतीस साल एज लिमिट है। ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन साइकोलॉजी में हो, ठीक है, यानी तो post graduation in child development, यानी तो ग्रेजुएट या post graduate with diploma in career guidance and counselling, तो भी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। टीजीटी संस्कृत की भी वैकेंसी एक पोस्ट है, एससी कैटेगरी के लिए रिजर्व्ड है। Sixty seven thousand three hundred fifty rupees आपको सैलरी यहाँ पर मिलेगी, इक्कीस से पैंतीस साल एज लिमिट है। और B A with at least fifty percent marks in Sanskrit, आ, उसके बाद बी एड चाहिए, सी टेट भी पास होना जरूरी है, पेपर टू, ठीक है, टीजीटी का पोस्ट है तो सी टेट पेपर टू पास होना जरूरी है। म्यूज़िक टीचर की भी वैकेंसी है, एक वैकेंसी है, sixty seven thousand three fifty rupees music teacher के पोस्ट पे आपको यहाँ पर मिलेगी, इक्कीस से पैंतीस साल एज लिमिट है। बैचलर्स डिग्री चाहिए म्यूजिक में तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद देखिए पीईएम या पीटीआई टीचर्स की रिक्वायरमेंट है, forty three thousand eight hundred rupees आपको पर मंथ सैलरी मिलेगी यहाँ पर। और आपने मेट्रिकुलेशन पास किया हो और equivalent examination should able to converse fluently in English, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मेल की यहाँ पर रिक्वायरमेंट है, अठारह से पचास साल आपकी एज लिमिट रखी गई है, ठीक है। उसके बाद नीचे आते हैं, द मैक्सिमम एज लिमिट आप देख सकते हैं, इसमें पाँच साल की छूट मिलेगी कैंडिडेट्स अगर एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं और तीन साल की अगर ओ बी सी से बिलोंग करते हैं। जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं वो उनको अप्लाई करना है प्रिंसिपल सैनिक स्कूल रेवाड़ी, ये लोकेशन आपको दी हुई है, एड्रेस और on the prescribed format available on the school website. School की वेबसाइट पे आपको फॉर्मेट मिलेगा, यानी एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट मिलेगा, उसको डाउनलोड कर लेंगे और सारी सर्टिफिकेट्स और टेस्टिमोनियल्स अटेस्ट करते हुए परसेंटेज ऑफ मार्क्स सारी चीज़ें बताते हुए आप सेंड कर देंगे इनके एड्रेस पे, जिसमें आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का डिमांड ड्राफ्ट भी अटेस्ट करना है, जो कि favour of principal Sainik school Rewari आप बनवाएंगे, and self addressed envelope affixed with rupees forty two stamp, ठीक है ना। लास्ट डेट अप्लाई करने की छः सितंबर दो हज़ार चौबीस है, तो इसको आप ध्यान में रखेंगे। जो शॉर्टलिस्ट होंगे उनको फर्दर सिलेक्शन प्रोसेस के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। तो एड्रेस भी आपने देख लिया, इस एड्रेस पे आपको क्या करना है, कुरियर कर देना है और एप्लीकेशन फॉर्म आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा और साथ में फाइव हंड्रेड रुपीज़ का डिमांड ड्राफ्ट और बाकी जो चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें आप एनवेलप के अंदर में अटेस्ट करके सेंड कर देंगे। तो इस तरीके से ये वैकेंसी आ रही है। अगली वैकेंसी देखिए एयरफोर्स स्कूल पंचवटी से आ रही है, ठीक है। ये thirteen B R D air force station Palam से है। एम्प्लॉयमेंट नोटिस देखिए, applications are invited from suitable candidates for the post of T G T S S T, T G T math और पी आर टी स्पेशल एजुकेटर, इन सभी की रिक्वायरमेंट है। ऑफिस सुपरिटेंडेंट की भी वैकेंसी दो हज़ार चौबीस पच्चीस सेशन के लिए तीस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। जस्ट ईमेल आईडी के माध्यम से अप्लाई करना है आपको। ईमेल आईडी है A F S Panchvati at the rate Gmail dot com. इस मेल आईडी पर आप अपना रिज्यूम सेंड करके इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अदर डिटेल्स के लिए आप स्कूल की वेबसाइट पर विजिट करें ठीक है, तो air force school Panchvati email के माध्यम से इन सभी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, और आप अपना रिज्यूम सेंड कर दें इस दिए गए मेल आईडी पर। Thank you so much.